नमस्कार श्लोक क्रमांक 25 अध्याय चार दैवमेवापरे यद्ञै योगिनपरियुपासते ब्रह्माग्नावपरे यद्ञै यद्ने नईवोपजुवती हिंदी भावार्थ श्लोक क्रमांक 25 कुछ कर्म योगी लोग केवल भगवान के उद्देश्य से ही यद्ञुपासना करते हैं तो दूसरे लोग ब्रह्म रूपी अग्नी में यद्ञ करके यद्ञ रूपी परमेश्वर की उपासना करने वाले होते हैं श्लोक क्रमांक 26 श्रोत्रादिन इंद्रियान्यन्ये सैयमाग्निशुजुवती शब्दादिन विशयानन्य इंद्रियाग्निशुजुवती हिंदी भावार्थ इन में से कुछ अर्थात विशुद्ध ब्रह्मचारी श्रवनादिक क्रियाओं तथा इंद्रियों को मन की नियंतर्ण रूपी अग्नी में स्वाहा कर देते हैं तो दूसरे लोग अर्थाक नियमित ग्रहस्त इंद्रिय विश्यों को इंद्रियों की अगनी में स्वाहा कर देते हैं। श्लोक क्रमांक 27 सर्वानि इंद्रिय कर्मानि प्राण कर्मानि चापरे आत्म सैयमयो गागनों जुवति ज्ञान दीपिते। हिंदी भावार्थ श्लोक क्रमांक 27 दूसरे योगि जन इंद्रियों की संपूर्ण क्रियाओं को और प्राणों की समस्त क्रियाओं को ज्ञान से प्रकाशित आत्म सैयम योग रूपी अगनी में आहूति कर देते हैं। श्लोक क्रमांक 28 द्रव्य यद्नास्त पो यद्ना योग यद्नास्त तापरे स्वाध्याय ज्नान यद्नास्य यतत संशित व्रताह। हिंदी भावार्त श्लोक क्रमांक 28 28 कई पुरुष द्रव्य संबंधी यद्न्य करने वाले तो कई तपस्या रूपी यद्न्य करने वाले तथा दूसरे कई योग रूप यद्न्य करने वाले तथा कितने ही अहिंसाधि तीक्ष्ण व्रतों से युक्त स्वाध्याय रूप ज्ञान यद्न्य करने वाले होते हैं लुष लड़ा हैं